Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. I hope you all are good. तो इस video में बात करेंगे weekly current affairs 9 से 15 जून के बीच में जो current affairs है, साप्ताहिक current affairs, ये उसका video है। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो video को एंड तक ज़रूर देखिएगा, current affairs का video है। और आप बाकी के वीडियोज़ भी प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें जो current affairs से रिलेटेड है, books and authors, days and themes, recent appointments, banking, finance, ये सबके current affairs की video आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और video को एक बार एंड तक आप ज़रूर देखिएगा। तो 9 से 15 जून के बीच में जो current affairs बनाई है उसका video है। तो let's start the video. पहला सवाल है, recently which country hosted the G seven summit? तो हाल ही में किस देश ने जी सात शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता मेज़बानी की है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 1, यूनाइटेड किंगडम। तो UK hosted the G seven summit इस बार जो रिसेंटली 11 से 13 जून के बीच में हुआ था, तो ये सैंतालीसवां एडिशन था। तो forty seventh G seven leaders summit ये कहाँ हुआ? यूनाइटेड किंगडम के कॉर्नवाल में। इसका थीम क्या था इस बार का? बिल्डिंग बैक बेटर। और जो, जो देश अध्यक्षता करता है, प्रेसिडेंसी करता है जी सेवन समिट का, उस वही बाकी देशों को इनवाइट करता है, मतलब, अ, गेस्ट कंट्रीज़ के तौर पर। तो भारत को भी इनवाइट किया गया था। UK invited India, Australia, South Africa and South Korea as guest country. और सभी जी सेवन मेंबर ने, गेस्ट कंट्री ने साइन किया एक open society statement human rights for all. और जी सेवन के जो मेंबर स्टेट्स कौन कौन से हैं? 7 देश हैं। तो 7 देशों का ये समूह है जो जिसमें है कौन कौन से? USA, Italy, France, Germany, Japan, UK और कनाडा। तो हर साल ये होता है जी सेवन शिखर वार्ता। तो ये कहाँ हुआ था सम्मेलन? कॉर्नवाल में, यूनाइटेड किंगडम के कॉर्नवाल में। तो जी सेवन पे एक अलग से video भी आया था 3-4 दिन पहले, आप उसको ज़रूर देखें। ये video इसे आप एक बार ज़रूर देखें, इसके बारे में इसमें पूरा डिटेल बताया गया है जी सेवन समिट के बारे में। और भारत में, भारत की तरफ से प्राइम मिनिस्टर मोदी ने वर्चुअली अटेंड किया था। उन्होंने एक नारा दिया था, one earth one health for all. तो one earth one health for all, और इसका थीम क्या था इस बार का? Building back better. So United Kingdom hosted the G seven summit of 2021। दूसरा सवाल है, Abdullah Shahid elected as president of 76 session of United Nation General Assembly, he is from which country? तो अब्दुल्ला शाहिद संयुक्त राष्ट्र महासभा के 76वें सत्र के अध्यक्ष नियुक्त हुए, वो किस देश के हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मालदीव्स। तो अब्दुल्ला शाहिद मालदीव्स से हैं। क्या है? मालदीव्स के फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला शाहिद, और इन्हें अपॉइंट किया गया है, यहाँ पे एक एरर हो गया, 76 United Nation General Assembly, out of 193 members General Assembly casted vote in favour of him, 143 votes उन्हें मिला था। और इससे पहले जो थे जनरल असेंबली के, अ, ये मतलब वो कौन थे? तुर्की, तुर्की के वोल्कान बोजगिर। तो वोल्कान बोजगिर थे तुर्की, टर्की के बाद president of seventy fifth session of United Nation General Assembly. और यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी कौन है? जनरल सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटरस। और हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में। और ये मालदीव्स के फॉरेन मिनिस्टर बने हैं अब्दुल्ला शाहिद। मालदीव्स के प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोली। और मालदीव्स की राजधानी क्या है? माले। और करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। World ocean day is celebrated on, तो विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 8 जून को। तो 8 जून को वर्ल्ड ओशन डे यानी विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। इसका थीम क्या था? Ocean life and livelihood. Ocean life and livelihood. 8 जून को एक इंपॉर्टेंट डे और था, वो क्या था? वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे। तो 8 जून को दो इंपॉर्टेंट डे होता है। 9 जून को क्या था? वर्ल्ड एक्रेडिएशन डे। और 12 जून को क्या था? World day against child labour. तो डेज एंड थीम्स का भी video आता है इस चैनल पे, उसे भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। तो वर्ल्ड ओशन डे जिसका थीम था ओशन लाइफ एंड लाइवलीहुड, ये 8 जून को मनाया जाता है। Pranvayu Devta scheme launched by which state? तो प्राणवायु देवता योजना को किस राज्य ने लागू किया? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी हरियाणा। तो Haryana state launch the Pranvayu Devta scheme. क्या है ये? ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, मतलब कि ट्री प्रिजर्वेंस। अगर आप जो किसी पेड़ वृक्ष की उम्र मतलब वो उससे 75 साल या उससे ज़्यादा हो चुका है तो उसके प्रिजर्वेंस और देखभाल करने के पे सरकार वहाँ ढाई हज़ार रुपये सालाना देगी। तो Pranvayu Devta pension scheme for trees and initiative to honour trees which are at age of 75 years and above, और उसके मेंटेनेंस और देखभाल के लिए तो सालाना 2500 देगी। और साथ साथ में also a plant oxy van, oxy van के तहत जो राज्य में 3 करोड़ पौधारोपण होगा एक साल में, तो ये हरियाणा से था। मध्य प्रदेश भी ऑप्शन में मध्य प्रदेश देख लेते हैं, ये भी इसी वीक का न्यूज़ है। तो मध्य प्रदेश ने पहला रैंक अचीव किया है, रैंक फर्स्ट इन एनीमिया मुक्त भारत। तो एनीमिया जो बीमारी है खून की कमी से होता है, तो एनीमिया मुक्त भारत में इंडेक्स 2021 में जो टॉप पे किया वो है Madhya Pradesh, followed by Orissa and third पे हिमाचल प्रदेश। और ये किसका इनिशिएटिव है? Ministry of health and family welfare with UNICEF. तो मध्य प्रदेश इस एनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स में टॉप पर रहा। गुजरात से एक न्यूज़ और है, वो भी इसी वीक से। तो Gujarat launched e Nirman portal and mobile app for unorganised sector workers welfare scheme के लिए, अदर जॉब्स के लिए और बेनिफिट्स के लिए ई निर्माण पोर्टल अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स और वर्कर्स के लिए गुजरात ने लॉन्च किया है। तो हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और गुजरात के सीएम कौन है? Vijay Rupani. For how many aspirational district Niti Aayog launched COVID nineteen home care Surakshit Hum Surakshit Tum programme? तो कितने अभिलाषी जिलों के लिए सुरक्षित हम सुरक्षित तुम एक कोविड नाइन्टीन होम केयर सुविधा प्रोग्राम लॉन्च किया गया Niti Aayog के द्वारा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी 112। तो टोटल 112 डिस्ट्रिक्ट्स के लिए Niti Aayog ने पिरामल फाउंडेशन के साथ मिलके ये किया। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके जो मतलब कि कोविड से सफ़र कर रहे हैं, to help and provide home care support to COVID nineteen patients, खास करके वो लोग जो कि मतलब पुअरेस्ट कम्युनिटी से हैं और जिन्हें फैसिलिटीज़ की कमी है उनके लिए। तो इसके लिए एक लाख वॉलंटियर्स को भी लगाया है और एक हज़ार प्लस एन जी ओज़ को भी शुरुआत किया है। तो ये Niti Aayog ने टोटल 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया है, Covid care programme. Which city topped the Economical Intelligence Unit EIU report 2021 world's most livable city? तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट में दुनिया में सबसे अधिक अच्छा रहने योग्य का शहर, रहने योग्य शहर कौन सा बना है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ऑकलैंड। तो न्यूजीलैंड का शहर ऑकलैंड, तो ऑकलैंड जो है वो टॉप पे किया है। और सेकंड रैंक पे कौन है? जापान का। तो Auckland has secured the first rank और सेकंड रैंक पे कौन है? जापान का ओसाका। और थर्ड रैंक पे है एडिलेड, ऑस्ट्रेलिया का शहर एडिलेड। तो इस लिस्ट में जो इकोनॉमिकल इंटेलिजेंस यूनिट का जो रिपोर्ट है, इसका हेडक्वार्टर ई आई यू का कहाँ है? लंदन में है, ठीक है। तो एक सौ, टोटल 140 शहरों का ये एक रिपोर्ट निकाला गया था 2019 से हाफ मिड 2020 तक का, क्योंकि लास्ट ईयर इसको नहीं निकाला गया ड्यू टू पैंडेमिक। तो ई आई यू की रिपोर्ट के अनुसार जो सबसे अच्छा रहने योग्य शहर है वो है न्यूजीलैंड का ऑकलैंड। तो ऑकलैंड आप जानते होंगे, क्रिकेट अगर देखते होंगे तो इससे काफ़ी अवेयर है। तो पांच इंडिकेटर्स पे इसको मापा गया था, जो हेल्थ केयर है, स्टेबिलिटी, एजुकेशन, कल्चर, एनवायरनमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर, इन पांच पैरामीटर्स पे देखा गया था। तो ऑकलैंड शहर रैंक वन पे, सेकंड पे जापान का ओसाका, थर्ड पे ऑस्ट्रेलिया का एडिलेड। ये भी यहाँ भी क्रिकेट होता है, आपको पता होगा। तो टॉप टेन में दो शहर न्यूजीलैंड से हैं, वेलिंगटन और ऑकलैंड, चार ऑस्ट्रेलिया से हैं, दो स्विट्ज़रलैंड से हैं और दो जापान से। स्विट्ज़रलैंड के एक शहर मुझे याद है ज्यूरिख है, ये आप देख सकते हैं। तो टॉप टेन जो भी शहर है इसमें न्यूजीलैंड के दो हैं, ऑस्ट्रेलिया के चार हैं, दो स्विट्ज़रलैंड और दो जापान के हैं। तो कुल और जो सबसे टॉप, सबसे बॉटम पे रहा, 140 शहर के बॉटम पे रहा, वो रहा सीरिया की राजधानी डेमास्कस, ये सबसे बॉटम पे रहा। और ई आई यू का हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में है। Income tax department, question seven, income tax department has launched new e filing portal, which tech company has developed it? तो आयकर विभाग द्वारा लॉन्च की गई नई ई फिलिंग पोर्टल को किस टेक कंपनी ने बनाया है? इसका सही आंसर होगा option D, Infosys. So Infosys has design, तो पहले भी इन्फोसिस ने किया था जो पुराना था, तो नया जो ये है, नया जो पोर्टल डिज़ाइन हुआ है इसका नाम है income tax dot G O V dot in, income tax dot G O V dot in. It has replace the old site the income tax India e filing dot G O V dot in, तो उसको रिप्लेस किया था। और लॉन्च वाज, और जो ये लॉन्च हुआ इसको इनिशिएट किया गया by C B D T, central board of direct taxes, with a name of e filing two point O. तो इसको डिज़ाइन किया है जो नया वेबसाइट, जो नया पोर्टल है इनकम टैक्स ई फिलिंग के लिए। इसमें न्यूज़ भी आ रहा था कि काफ़ी सारे टेक्निकल ग्लिचेस हो रहे हैं, तो इन्फोसिस को फाइनेंस मिनिस्टर ने कुछ एडवाइस भी किया था, तो इसको डिज़ाइन किया गया इन्फोसिस के द्वारा।
Which institute top from India's Quacquarelli Symonds World University Ranking 2022? तो क्वाकरली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में भारत की तरफ से सबसे उत्कृष्ट संस्थान कौन सा रहा है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए आईआईटी बॉम्बे। तो भारत की तरफ से जो बेस्ट परफॉर्मिंग रहा वो आईआईटी बॉम्बे रहा, 177 रैंक, 177 रैंक। आईआईटी दिल्ली का रैंक रहा 185 और Indian Institute of Sciences Bengaluru इसका रैंक रहा 186। जेएनयू दिल्ली ये पहले ये भी इस लिस्ट में आया, लेकिन जो एक कैटेगरी आता है पाँच five sixty two five seventy वाले ग्रुप में, तो वो काफ़ी ज़्यादा दूर है, तो five sixty two five seventy वाले ग्रुप में आया है ये। तो भारत की तरफ से IIT Bombay has well perform with rank of 177 और टॉप 3 इंस्टीट्यूशन आईआईटी दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे और आईआईएससी बेंगलुरु रहे। ग्लोबल रैंकिंग की बात करें तो टॉप रैंक पे कौन है? Massachusetts Institute of Technology 100 score के साथ है। सेकंड पे यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड 99.5 स्कोर के साथ और थर्ड रैंक पे दो है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज, दोनों का स्कोर रहा 98.7। तो ये ओवरऑल ग्लोबल रैंकिंग रही टॉप 3 पर। क्वाकरली सीमेंट्स जिसका हेडक्वार्टर है यूनाइटेड किंगडम में। अगला सवाल देखते हैं, तो किसान मित्र ऊर्जा योजना launched by which state union territory? तो कौन से राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने किसान मित्र ऊर्जा योजना की शुरुआत की? इसका सही आंसर होगा option C Rajasthan. So Rajasthan to subsidies amount of agriculture, जो पावर कंजम्पशन होगा एग्रीकल्चर से जुड़े हुए जो लोग होंगे तो उनका जो पावर कंजम्पशन होगा, जो बिजली की खपत आएगी तो उसमें सब्सिडी अमाउंट दिया जाएगा। तो इसके लिए किसान मित्र ऊर्जा योजना राजस्थान के लिए। और बात करते हैं दिल्ली में, तो यहाँ एक स्कीम लॉन्च किया गया, मतलब वैक्सीनेशन प्रोसेस के लिए, जहाँ वोट वहाँ वैक्सीनेशन, मतलब कि जो 45 प्लस वालों को जो वैक्सीनेशन था वो, तो जिनका जिनका जो लोकल पोलिंग बूथ जिस एरिया में आता है वहाँ जाकर वैक्सीनेशन की सुविधा दी जाएगी। तो ये दिल्ली से था। असम से एक न्यूज़ है, तो असम में एक, असम को मिला सेवेंथ national पार्क जिसका नाम है देहिंग पटकाई। तो Dehing Patkai become the seventh national park of Assam. तो ये स्टेट से रिलेटेड न्यूज़ थे। तो क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन होगा C Rajasthan. Which state top in total enrolment in higher education of A I S H E report? तो A I S H E report के अनुसार उच्च शिक्षा में कुल नामांकन करने में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो UP has secured at top for enrolment in higher education, मतलब उच्च शिक्षा में सबसे ज़्यादा नामांकन में इस बार रहा टॉप पर उत्तर प्रदेश। ए I S H E क्या है देखते हैं, तो All India Survey of Higher Education 2019 to 20। तो ये एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा ये लागू किया गया बाई रमेश पोखरियाल निशंक ने। तो it provides key information indicators on the current status of higher education, जो हायर एजुकेशन का स्टेटस है उस पर ये देखा गया। तो इसमें बहुत सारे इंडिकेटर्स थे जो gross enrolment ratio, pupil teacher ratio, gender parity index, इन सबको देखा गया। तो टॉप पे रहा Uttar Pradesh with total enrolment of 3.85 crore, followed by Tamil Nadu and Karnataka इस लिस्ट में भी था। तो कर्नाटका में सबसे ज़्यादा मोस्ट नंबर ऑफ कॉलेजेस हैं। तो ये था इसका एजुकेशन मिनिस्ट्री का एक report, A I S H E all India survey of higher education report. Which company will lay world's longest under sea cable Firmina? तो कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल लगाएगी जिसका नाम है फर्मीना? इसका सही आंसर होगा option A Google. So Google will lay world's longest under sea cable Firmina, जो कि कनेक्ट करेगा यूनाइटेड स्टेट्स और साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ को, कंस्ट्रक्टिंग ओपन सी केबल। तो वर्ल्ड लॉन्गेस्ट सब सी केबल रहेगा operated through single end power facility to carry high speed data traffic. तो ये यूएसए को कनेक्ट करेगा दूसरे शहर मतलब साउथ अमेरिकन कंट्री से, जो अर्जेंटीना, ब्राज़ील, उरुग्वे और अदर एरियाज जो भी हैं उस साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ में। तो और इस किस लिए इसका नाम रखा गया, on the name of Brazilian poet Maria Firmina के नाम पे रखा गया। और कुछ ही दिनों पहले रिलायंस जियो से भी एक न्यूज़ था that it will construct the largest international submarine cable system between India Asia Express to the India Europe Express. तो सबसे ज़्यादा longest fibre optic submarine telecommunication ये कनेक्ट करेगा बाय रिलायंस जियो। क्वेश्चन ट्वेल्व है, recently which with which country India participated naval exercise CORPAT conducted in Andaman Sea. तो अंडमान सागर में किस देश के भा-, साथ भारत का नौसेना अभ्यास कॉर्पैट हुआ है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी थाईलैंड। तो थाईलैंड के साथ ये बायनियल नेवल एक्सरसाइज हुआ अंडमान सी में, इंडिया और थाईलैंड का कॉर्पैट रहा। तो India participated naval exercise CORPAT जो कि थाईलैंड के साथ हुआ था। तो थाईलैंड थर्टी फर्स्ट एडिशन था इसका, इंडिया थाईलैंड का। थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक और इसकी करेंसी है थाई बाट, बी ए एच टी, तो इसकी करेंसी है। What is the rank of Indian global home price index? तो ग्लोबल होम प्राइस सूचकांक में भारत की रैंकिंग क्या रही है? ये है ऑप्शन डी 55। तो ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स मतलब कि जो, अ, हाउसिंग जो च-, ये है, हाउसिंग का जो ये, अ, इंडेक्स है कि कितना महंगा घर है, तो उस पे ये रैंकिंग निकाला गया। तो index is prepared by London based Knight Frank which monitors house and housing prices in 56 country. तो रिपोर्ट रिलीज किया गया था first quarter of January to March 2021 के लिए। और ranking was topped by Turkey followed by New Zealand and Luxembourg.
Question 14, the men's singles and women's singles of winner of French Open 2021। तो फ्रेंच ओपन 2021 के पुरुष एकल और महिला एकल खिताब के विजेता कौन रहे हैं? इस पे भी एक video बनाया गया था दो दिन पहले, उसे आप देख सकते हैं, पूरा डिटेल्ड है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नोवाक जोकोविक और बारबोरा क्रेजिकोवा। तो Novak Djokovic from Serbia and Barbora from Czech Republic. So these are the winners of men's singles and women's singles of 125th edition of French Open जो अभी रिसेंटली हुआ। इन्होंने किसको हराया था? स्टेफानोस तिस्तिपास, और इन्होंने हराया था एनास्तासिया पेविलिचेंकोवा जो कि रशिया से हैं। तो उस video में सब कुछ है, मिक्स डबल्स, वुमेन्स डबल्स और भी कुछ डिटेल न्यूज़ है, तो उस video को आप ज़रूर देखें, फ्रेंच ओपन वाला video. Question 15, the which former cricketer from India inducted in ICC cricket hall of fame 2021। तो भारत के कौन से पूर्व खिलाड़ी को आईसीसी ने हॉल ऑफ फेम में 2021 में शामिल किया है? इसका सही जवाब होगा option B Vinoo Mankad. So with other 10 players, so ICC International Cricket Council inducted 10 players to Hall of Fame. With this, there are total 103 players in Hall of Fame till date. And Vinoo Mankad played 44 test, uh, scored two, 2109 runs and took 44 wickets. So जिनका ये था 1946 में ही इन्होंने अपना पहला क्रिकेट खेला था। तो आईसीसी चेयर, चेयरमैन कौन है आईसीसी के? ग्रेग बार्कले, और हेडक्वार्टर है दुबई में। The rank of Indian spending on nuclear weapons in 2020 as per report of ICAN. तो आईकैन की रिपोर्ट के अनुसार 2020 में परमाणु हथियारों के लिए खर्च में भारत की रैंकिंग क्या रही है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 6। तो छठे स्थान पर है भारत। आईकैन क्या है? Report of international campaign to abolish nuclear weapons. तो ग्लोबल न्यूक्लियर स्पेंडिंग की रिपोर्ट जारी किया है। World wide nuclear arm countries जो है तो उनका ओवरऑल स्पेंडिंग क्या रहा 2020 में, इसमें बढ़ोतरी हुई है 1.4 बिलियन डॉलर की। तो 71.2 बिलियन डॉलर से कितना ये चला गया, 72.6 बिलियन डॉलर इस पैंडेमिक काल में। तो टोटल जो new non nuclear arm countries है USA, China, Russia, France, Israel, Pakistan, United Kingdom और नॉर्थ कोरिया है। और इंडिया का रैंकिंग रहा टॉप 6 पे इट स्पेंड्स। तो इंडिया स्पेंड्स कितना खर्च किया, 2.4 बिलियन डॉलर। और यूएसए थर्टी टॉप पर रहा 37.4, चाइना 10.1 और रशिया 8 बिलियन। और आईकैन जो है ये है international campaign to abolish nuclear weapons, headquarter है स्विट्जरलैंड में, और इसे 2017 में नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया था। अब कुछ अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं इस वीक के। तो जो पहला है Ranjit Singh Disale becomes the educational adviser of World Bank. तो इन्हें ये पिछले साल न्यूज़ में थे, ग्लोबल टीचर पीस प्राइज इन्हें दिया गया था, महाराष्ट्र के टीचर है Ranjit Singh Disale. He became the education adviser of World Bank.
दूसरा है Anoop Chandra Pandey elected as election commission. तो who is the chief election commission, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इन्हें अपॉइंट किया गया था election commission Anoop Chandra Pandey. Third है GC Chaturvedi appointed as a part time chairman of ICICI bank. चौथा है IMI Internet and Mobile Association of India appointed Justice Arun Kumar Sikri to chair grievance board for digital content and OTT platform. Fifth Naftali Bennett the thirteenth appointed as the thirteenth prime minister of Israel. तो इसराइल के तेरहवें अभी बाई सक्सीडिंग बेंजामिन नेतन्याहू, तो he became the thirteenth prime minister of Israel Naftali Bennett. Sixth the newly appointed secretary general of UNCTAD United Nation Conference of Trade and Agreement Development, तो ये trade and development sorry, Rebeca Grynspan first women secretary. तो these are the appointment of these weeks. और भी वन लाइनर्स current affairs देख लेते हैं। तो which countries artificial sun जो ईस्ट sets world record by running 120 million degree Celsius for 101 second. तो चाइना ने अभी इस पर भी video आया था। तो ईस्ट क्या है जो आर्टिफिशियल सन है, experimental advance super conducting tokamak, तो ये चाइना के द्वारा बनाया गया। दूसरा तो which two airport receive the A R C I Asia Pacific green airports recognition, तो ये दिल्ली और हैदराबाद। तो आई जी I am airport जो दिल्ली में प्लेटिनम रिकॉग्निशन और Hyderabad G M R international airport इसे दिया गया गोल्ड रिकॉग्निशन। थर्ड है Kiren Rijiju release the e book name 20 medicinal plant. He is the minister of AYUSH for state, he is also the sport minister. तो he release the 20 medicinal plants for 2021 for COVID 19 care. Which state launch C M Anuprati coaching scheme for underprivileged students? So it was launched by Rajasthan. Which has become first country to adopt Bitcoin as legal tender? तो ये बिटकॉइन को अडॉप्ट किया as a legal tender currency El Salvador. In Coursera global skill index rank of India, India Bharat की रैंकिंग क्या है? ग्लोबल स्किल इंडेक्स भारत की रैंकिंग है 67 and Switzerland has topped the list. The five countries elected for United Nations Security Council 2022 में किसको जो सिक्योरिटी काउंसिल में इंक्लूड किया गया 22 से 23 तक में, तो ये ब्राज़ील, अल्बानिया, गैबॉन, घना और यूएई को। Zimbabwe novelist Tsitsi Dangarembga wins PEN Pinter prize, ये लिटरेरी प्राइज होता है तो इसे दिया गया। Which company partner with Telangana government to launch medicine from sky, ये फ्लिपकार्ट ने टाइप किया तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ। तो ये था जून सेकेंड वीक का current affairs. आप बाकी के वीडियोस प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। So thank you very much for watching. Thank.